हेलो एवरिवन वेल्कम टू माई चानल अगर आप लोगों ने इस सीरीज का पहले एपिसोड नहीं देखी है मैं आपको वीडियो देखने के लिए सजेस्ट करूंगी मैंने डिस्क्रिप्शन में लिंक दे रखी है एक बार जरूर चेक आउट करना और वीडियो पसंद आये तो चैनल को सब्सक्राइब करके स्पोर्ट दिखा सकते हैं अब एपिसोड की स्टार्टिंग में हमें एल्डर यू गॉन को दिखाया जाता है और वो कहता है कि मेरी अल्टिमेट टेक्निक भी तुम्हारे द्वारा तोर दिया गया है इसलिए मेरे ख्याल से बीबी ब्लू लाइटिंग ड्रेगन टायर्ट क्लाइन और ऐसे ही कई सारे लोग तुम्हारी वजह से ही मारे गए हैं जिसकी वजह से हमारी जिंदगी पूरी तरह से बदल गई है अगर मार्शल सोल एमपायर ने यह सब नहीं करता तो ऐसा कुछ भी नहीं होता इसलिए अब हमें इस लड़ाई को खतम करना चाहिए इस पर एल्डर यूगॉन हसते हुए कहता है कि भले ही मैं तुमसे हार गया हूँ लेकिन मैं तुम्हें सरेंडर नहीं करूंगा इसके बाद वो अपनी नौथ हस्पिरिट टेक्नीक का इस्तिमाल करने के लिए रैडी हो जाता है इस पर टैंग्शन कहता है ठीक है मैं तुम्हें एक शांदार मौत दूंगा इसके एल्डर यूगॉन अपनी नाइन्थ सोल टेक्नीक ब्रोकन क्रिस्टमम का इस्तिमाल करता है जिसकी वजह से वहाँ पर एक गोर्डन पेट्रन एक बवंडर क्रियेट हो जाता है इस पर टैंग्शन की टैक्नीक में इतनी पावर होती है कि वहाँ पर की पूरी जगा बहुत भयानक हो जाता है तब वो डेमिंग की पर स्पिरिट फ्रम के साथ आगे बढ़ता है और एल्डर का ब्रोकन क्रिस्टमम को पूरी तरह से कवर कर लेता है जिसके बाद एल्डर पूरी तरह से स्लो डाउन होने लगता है तब वो सोचता है टैंग्शन जब मैं चोटा था तब मैं अगर तुम्हारी तरह एक प्राउड माइंड होता तो मैं एक अनपुतले नहीं बनता जिसे बीबी डॉंग कंट्रोल कर सकती जिसके बाद वो कहता है कि गोस्ट मास्टर मुझे माफ कर देना मैं तुम्हारा बदला नहीं ले पाया इसके बाद हम देखते हैं डेमिंग की पर स्पिरिट फ्रम एल्डर यूगॉन को पूरी तरह से मार देती है तब हम देखते हैं कि की एल्डर यूगॉन की बॉडी डिसपियर होने लगी है जिसके बाद वहाँ पर एक एनरजी ब्लास्ट होता है और सब कुछ खतम हो जाता है उसके बाद टैंग्शन जिवू के पास आता है और सोचने लगता है कि सीनियर क्रिस्ट मम मास्टर रिस्पेक्ट देने के लिए लायक है तब वहाँ पर एक तंग सैट के डिसेबल आती है और बताते हैं कि अ हमें नहीं पता है वो लोग कितने की ग्रूप में आ रही हैं इस पर टैंग्शन कहता है कि ऐसा लगता है मार्शल सोल एमपायर इसके बाद के लिए ज्यादा ही सीरियस है फिर वो कहता है कि जाओ तुम टियांडो लॉजिस्टिक ट्रूप्स बता दो कि वो लोग श्रेक ड के लिए एक बड़ा सा पत्थर उनके उपर गिराते हैं लेकिन तभी दाई मुंबाई उस पत्थर को बीच में ही तोड़ देता है और वहीं क्यार गल सभी ट्रूप्स को एक जटके में मार दी थी है वहीं दूसरी तरफ मोटू भी कई सारे सॉल मास्टर को मार रहा होता है जिसके बाद हम लोग नींग रोंग रोंग और आसकर को देखते हैं यह लोग भी लॉजिस्टर ट्रूप्स को बचा रहे होते हैं इसके बाद हम देखते हैं कि टैंशन के प्लान के अकॉर्डिंग यह सभी लोगों ने मार्शल सोल एमपायर भेजे गए सारे ग्रूप को पकर लेते हैं और मार देते हैं तभी हमारा सिन शिफ्ट होकर के जय लिंग पास पर आ जाता है जहां पर एक सेक्स मास्टर बीबी डॉंग को बताता है कि टियांडो आर्मी काफी लंबे समय से कैंप कर रही है इसलिए अब वो लोग जरूर कुछ ना कुछ करेंगे इस पर ब पारे में क्या सूचना है वो पहले बताओ इस पर छे टी एचल ड़ बताता है कि हमारी टूप्स के मौरल बहुत ही हाई है हमारे सारे सॉल मास्टर अपनी पोजिशन्स पर हैं वहां पर एक सोलजर चिलाते हुए आता है और बताता है कि हमारी रे टीम ने एक रिपोर्ट भ पूचता है कि क्या उन्हें क्या हुआ तब वो बताता है कि यह सभी सोलजर हमारी कंट्री के लिए शहीद हो गए यह सुनकर के वहां के लोग शौक हो जाते हैं इसके बाद हमारा सीन शिफ्ट हो करके फिर से टियांडो आर्मी कैम पर आ जाता है तभी वहां मोटू नींग ग्रोंग पूचती हैं कि आखर में टैंग्शन और जिवु कहां पर है लेकिन तभी वहां पर टैंग्शन और जिवु आ जाते हैं इस पर मोटू उनसे पूचता है कि यहां पर क्या सिचुएशन थी ताकि हम लोगों ने तो यहां पर आये हुए सारे सॉल मास्टर को मार द इस पर दाए मुंबाई बताता है कि हम लोग ने कई सारे सॉल मास्टर से मिले हैं उनकी सोल पावर तो सोल एमपरर से भी ज्यादा थी इसके बाद हमारा सीन शिफ्ट होकर के फिर से बीबी डॉंग पर आ जाता है जहां पर बीबी डॉंग उस सॉल मास्टर से पूचती है क आखर में वो लोग कैसे मारे गए तब वो सोलजर बताता है कि छे टीम तो पूरी तरह से गायब हो गई है इसलिए मुझे लगता है कि वो लोग मारे गए होंगे वही बाकी के चार टीम जिन में दो लोग सवाइव कर पाए हैं और वो लोग पूरी तरह से घायल हो गए हैं उन्होंने बताया कि उनके उपर एक पावफुल सॉल मास्टर ने हमला किया था और वो लोग शायद ग्रैंड सॉल मास्टर थे इस पर सिक्स टैलर पूछता है कि अगर वो लोग ग्रैंड सॉल मास्टर है तो वो लोग जरूर जाए बलोली ट्राइब की लोग होंगे लेकिन उन लोगों के लिए यह पॉसिबल नहीं है कि वे लोग इतनी पावरफुल सॉल मास्टर को एक साथ हरा दे। इसलिए मेरे ख्याल से यह लोग जरूर डाइ मुंबई के साथ में बाकी के श्रेक डेवल्स होंगे। क्योंकि उन्होंने सिलू सिटी के बाद टियांडो आर्मी का ज्वाइन कर लिया है। जिसकी वजर से यह लोग एक साथ मिलकर के कहीं लोगों को मार सकते हैं। इस पर बीबी डॉंग पूछते हैं कि क्या हमारी टीम ने टियांडो आर्मी का फूद सप्लाई को बरबाद कर दिया। इस पर वो सोलजर डरते हुए बताता है कि एल्ड़ यूगॉन की टीम भी ऐसा नहीं कर पाई है। इस पर सिक्स टैल्ड़ पूछता है कि आमें उसकी टीम को क्या हुआ। लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करा लेना।